आज का जोतिश ये विशे रहेगा हमारे हिंदू शनातन धर्म में लगभग प्रतिक घर में तुलसी का पोधा पाया जाता है वास्तू शास्तर के अनुसार तुलसी के पोधे को घर में रखने की कुछ छोटे छोटे आवश्यक जरूरी नियम है यदि आप इन नियमों का पालन करते हैं तो प्रिय दर्शकों तुलसी के पोधे में इतनी अधभुत क्षमता होती है आपके घर के बड़े से बड़े वास्तू दोश को ये ततकाल नश्ट कर देता है आपके घर में किशी भी परकार की कोई नेगिटिव एनरजी है तो उसको ये आपजर्व करके जीवन में शुब और मंगलकारी इस्तेतियां अवश्य बनाता है लेकिन ठीक इसके विपरीत कुछ ऐसी गलतियां है यदि आप करते हैं आपके घर में तुलसी का पोधा लगा हुआ है यदि आपने उसको गलट डायरेक्शन में लगाया हुआ है कुछ ऐसी गलतियां यदि आप करते हैं तो तुलसी का पोधा लाब देने की वज़ाए आपको हानी कर सकता है आपके जीवन में दुख समश्या परेशानियों को आमंतरित कर सकता है आपके जीवन में तनाव बढ़ा सकता है आपके घर में दर्दरता को बढ़ा सकता है तो ये कौन सी गलतियां है जो आपको कभी भी नहीं करनी है यदि आपके घर में तुलसी का पोधा आपने लगाया हुआ है जानकारी देने से पहले बता दूँ यदि पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं किया है जोतिस गुरू जी यूटूब चैनल को तो अभी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इससे आपको बहुत जादा लाब होगा सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फिरी होता है लेकिन कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा आपकी जीवन से जुड़ा हुआ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और आप आसने से मेरे वीडियो देख सक चलते हैं वास्तो शास्तर की अनुशार घर में तुलसी का पोधा यदि आपने लगाया हुआ है तो कौन सी गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए यदि ये गलतियां आप करेंगे तो जीवन में तुलसी का पोधा जितना जादा शुब और सकारात्मक्ता जनरेट करत है ठीक उसके विपरीद बहुत जादा हनी आपको पहुंचा सकता है तो ध्यान रखें तुलसी के पोधे को कभी भी घर के दक्षिन पस्चिम के बीच के कौन में ना लगाएं ये राहू की दिशा होती है नेरित्यकौन यहां पर कदापी मत लगाईए दक्षिन दिशा में भी तुलसी का पोधा कभी भी लाब नहीं देता बलकि ये हानी करता है तो ये खाश बात अप ध्यान रखिए इसके अलाव़ा तुलसी के पोधे को घर में ऐसी जगो कभी मत लगाईए जहां पर आप चपल जूते रखते हैं ठीक है किसी भी प्रकार से कुछ लोग तुलस का पोधा आपको कभी नहीं लगाना नहीं तो ये लाब की वजाए आपकी जीवन में हानी करेगा नेगेटिविटी गो बढ़ाएगा तुलसी के पोधे के लिए बहुत ही महतुपूर बात है तुलसी के पोधे को यदी कुबेर की दिशा में लगा जाए यानि घर के पूरव उत्तर कोण के बीच में लगा दिया जाए पूरव दिशा में भी आप लगा सकते हैं लेकिन इसका वास्तो सास्तर के अकोडिंगे प्रटिकूलर इस्तान निश्चित है उत्तर दिशा या पूरव और उत्तर के बीच जो इशान कोण है यदी वहाँ पर आप तुलसी का पोधा लगा के रखते हैं और एक बहुत विशे किश बात है तुलसी के पोधे की आपको क्षमता देखनी है ताकत देखनी है कि वाकई में तुलसी का पोधा किश प्रकार से चमतकारी शिद होता है आप करके देख लीजिए कि विधी में आपको बता रहा हूँ तुलसी के पोधे को पूरव या उत्तर दिशा के बीच में लगा करके रोज इश्रान करने के पश्चात नियमित रूप से जल देना प्रारम करें और साइंकाल जो आरती बत्ती का समय होता है वहाँ पर उस समय पर एक घीका दी प्रजवलित करके लक्ष्मी माता को प्रणाम करते हुआ प्रातना करें इस पोधे में इतनी अध्भूत क शमता होती है धन आगमन के ये रास्ते खुल देगा मा भगवती लक्ष्मी की क्रिपा आपके उपर आपके घर परिवार के उपर बनने लगेगी क्योंकि तूल्सी के पोधे का इतना जो बड़ा बारी शास्त्रों में वर्णन है महत्व वो ऐसे ही नहीं है इसके पीछे ए जादा लापदाएक इस्तितियां बनाती है यहां इस दिसा में यह दिये पोधा होगा तो बहुत जादा पॉजिटिविटी जनरेट करता है आपके घर परिवार के लोगों की जो विचार धारा उसको सकारात्मक बनाता है किसी भी प्रकार की बिमारी और पीड़ा कारक जो तर्शको जोतिस गुरुजी योटूब चैनल पर विशेश करके शादे विवाह से रिलिटेड में जानकारियां देता हूँ यदि आपको प्रॉपर जानना है आपका विवाह कब होगा जोतिस शास्तिर के अनुशार कैसा जीवन साती मिलेगा और जल्दी से जल्दी शाद विवाह होने के लिए शादी का रिस्ता पक्का होने के लिए कौन-कौन से चमतकारी उपाई कर सकते हैं तो एक बार जोतिस गुरुजी योटूब चैनल के आप प्लेलिस्ट जाकर के जरूर चेक करें मेरे दवार अपनी जनम पत्रेका का सटीक जोतिश विशलेशन करवान चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है आप मेरे को यहाँ पर संपर कर सकते हैं कॉंटेक्ट कर सकते हैं आज के लिए इतना ही रहेगा देखते हैं आप हमारा जोतिस गुरुजी योटूब चैनल